करेंगे वो होहां काइनक्तिक्स का यह four इंदर मोंसट अन्डर ग्रेविटी इस वीडियो में बता दू तो इस वीडियो में मैं पुरा concept सिखा दूगा और अगले वीडियो में इस पर बेस्ट नुमेरिकल तो सबसे पहला question आता है motion under gravity ये कब होता है तो देखे देखे इस acceleration produced by a body by the force of gravity is called acceleration due to gravity होता है क्या है basically कोई भी object जब अर्थ की और सपोजी है हुमारा अर्थ है तो अर्थ की और जब कोई भी body आता है तो अर्थ उसको अपनी और एक acceleration से खीशता है जिसकी value होता है g और इसमें हमेशा ध्यान रखेगा g का value होता एक्जेक्ट value 9.8 meter per second square होता है इसको approximately हम लोग question को easily और calculation simple रखने के लिए 10 लेके solve करते हैं तो acceleration due to gravity क्या हुआ कोई भी body जब किसी height से नीचे आता है ठीक है तो अर्थ उसको अपनी और g acceleration से खीटता है और हमेशा ध्यान रखेगा यह अर्थ का gravitation हमेशा नीचे ही लगेगा यह किसी भी case में इसकी direction हम नहीं बदल सकते है अर्थ का gravity हमेशा नीचे लगता है toward the surface of the earth ठीक है तो इसमें अब देखे तो पहला है if a body is projected upward सपोज माल लिजे यह ground है यह पहला case करके देखेंगे और यहां से सपोज आपने एक ball को इस ground से उपर फेका ठीक है तो प्रोजेक्टेड अपवाट सपोज यह कुछ h height तक यह ball गया होगा आपने कुछ इससे initial velocity u दिया होगा तो ball जब उपर जा रहा था तो कोई भी ball को आप तीचे से उपर फेकोगे तो वो कब तक उपर जाएगा यारी body की velocity upward direction में है यहाँ पर body की velocity की बात करें तो upward acceleration नीचे तो इसमें हमें ध्यान रखेगा हम लोग equation of motion जो जानते हैं तो जब भी अब पता है कि velocity और acceleration अपरचिट डिरेक्शन में होता है तो acceleration को हम लोग negative sign के साथ लेना होगा तो इस case में acceleration क्या लेंगे minus g इस case में हमार 9 में जो आपने परहा था वही सारे equation को अभी पहले लिखता हूँ आदेन इस situation के कोड़ी इस equation को हम लोग transform करेगे वी square minus u square equal to 2s पढ़ा था and v is equal to u plus 80 यह आपने class 9 के अंदर पढ़ा हो अब देखें इसके अंदर होता है इस का मतलब क्या हो गया distance कितना distance कवर करा h is equal to u into t त तो u into t initial velocity तो ut है चली कोई दिक्कत नहीं सपोज इसको उस height तक जाने में time लगा तो याद रखेगा t time जो है time of ascent maximum height तक पहुचने का time है तो यह याद रखेगा तो u into t minus half gta square यहाँ हमने minus किसको किया g को क्योंकि इस case में ball उपर जा रहा है और acceleration नीचे लग रहा है h equal to ut minus half g uta square यहाँ देखे v square minus u square equal to 2as होता है तो final velocity क्या हो जा रहा है देखे final velocity तो 0 होगा इस particular case में final velocity 0 होगा तो 0 minus u square is equal to minus 2a 2g into h हमने क्या करा acceleration के जगा minus g put करा और s के जगा displacement कितना है height है तो इसलिए h लिए देखे minus minus cancel हो जाएगा और यहाँ से आप h is equal to क्या लिख सकते हो u square by 2g तो यह h किस चीज का formula आगया अगर आपको formula याद रहे तो भी ठीक नहीं याद रहे तो भी आप calculation कर सकते हो यह h क्या हो गया किसी भी ball को जब आप नीचे से उपर फेकते हो with some initial velocity तो वो maximum height तक जाएग कब रुकेगा जब velocity 0 हो जाए तो वो maximum height कितना होगा h equal to u square by 2g जहाँ u क्या है initial velocity g क्या है g की value 10 हमने आपको बताया वीडियो के सुरादी उसके आदेखे वी is equal to u plus at अगेन देखे यहाँ पे आप लोग क्या लिख सकते है वी तो 0 है इस case में देखे velocity 0 आ जा रहा है यानि 0 is equal to u minus gt तो यह तो simple है इसमें तो कुछ करना है न यह u is equal to gt लिका लिए initial velocity अगर find करना है तो mainly आपके पास यह formula यहाँ काम है यहाँ से आप time find out कर सकते है देखे time is equal to क्या हो जाएगा u by g यह t क्या है देखे हमने अभी आपको बताया न कि यह time क्या है maximum height तक पहुँचने का time है इसको time of ascent भी बोलते है okay time of ascent okay time of ascent चुकि acceleration constant है g अपनी value को change generally small height पे नहीं करता हो gravity में देखेंगा बहुत ज्यादा height बढ़ेगा तो करेगा although इस chapter में हम यह मान के चलना है कि g अपनी value को change नहीं करता तो अगर इस ball को उपर जाने में t time लगा जिसे हम लोग time of ascent बोलत time of ascent is equal to time of descent नीचे आने का भी time बराबर होगा time of descent okay तो यह ध्यान रखेगा maximum height जाने में कितना time लगा u by g जितना time जाने में लगा उतना ही time वापस आने में तो अगर मैं आप से पूछों कि total time कितना लगा total time of flight total time of flight total time of flight कितना हो जाएगा तो t is equal to जाने का time और आने का time या और t की value आपने पताल कर रखा है तो 2 u by g यह आप ध्यान रखें यह तीन दो concept basically काम का है इसमें total time of flight time to reach maximum height and this is the maximum height तो यह रहा case 1 हम लोग case 2 की और move करते है case 2 में है if a body projected downward with some initial velocity अब सपोज यहाँ पे किसी building से यह ground है और यह कोई building है सपोज इस building से आपने एक ball को u velocity से नीचे फिका तो आपने तो u velocity से नीचे फिका लेकिन इस ball पे एक gravitational acceleration g भी तो काम करेगा तो इस case में देखिए u और g कैसा है मतलब velocity और acceleration same direction में तो जब भी velocity और acceleration same direction में होता है तो हम लोग क्या करते हैं sign positive लेते हैं यह आपने पढ़ा भी होगा acceleration negative कब होता है जब वो velocity के ulti direction में लगे है ना तो v और u same direction में होगा तो यहाँ simple है आप कोई भी formula देखे यहाँ पर देखे एक तो हम लोग निकालते हैं v is equal to u plus at तो इस equation को आप कैसे लिख सकते हैं v is equal to u minus u plus gt simple इसमें तो कुछ करने की ज़रोते हैं s is equal to ut plus half at square ठीक है तो s का मतलब क्या हो गया suppose यह building h height तक था तो displacement कितना h initial velocity क्या है initial velocity u है तो आपको ut ही रखना होगा ut plus half gt square तो इसमें कुछ भी खास नहीं है सेम वही सारी चीज़े है और v square minus u square is equal to 2as तो अब इसको भी चाहो तो इसको अगर modify करना हो तो v square minus u square is equal to 2gh तो इसमें कुछ भी नहीं simple वही सारी equation है आपको बस यह ध्यान रखना है u or g same sign के साथ होगे तो इसमें कोई formula याद करने के जरूतने है आपको basic यह 9th class से आपने पढ़ते आ रहे हैं तो same वही चीज़े है इसलिए इसमें बस यह ध्यान रखना है sign sign होगे case 3 देखते है body is dropped from some height अगर body को कुछ height से हमन drop किया है तो body को अगर some height से drop करने का मतलब होता है उसका initial velocity 0 पिछले वाले question में क्या था कि उसको किसी velocity से नीचे throw किये थे अब की बार simply इसको drop करते है तो body को simply अगर drop करेंगे तो obviously बात है अब उसमें g तो act करेगा ही करेगा और velocity का फी direction क्या होगा नीचे जोकि gravity नीचे अगें हमारे पास u और g same direction है same direction है तो g की value कैसा लेंगे g की value आप objective लोग है अब बस इसको solve कर लेते हैं देखें अब इस case में initial velocity क्या है 0 और ये h height से drop किया गया तो v square equal to 2ah v is equal to root to a के जगा हम लोग g रखेंगे root to gh तो ये एक काम का formula है जो आप याद रखेंगे ये formula किस च का होगे आपके पास कि आप किसी भी height से ball को या किसी भी object को simply drop करते हो तो जिस समय वो ground को hit करता है ना ground को जिस समय hit करता है उस समय उसकी velocity कितना था तो वो root to gh के बराबर था बाकी equations तो आप वैसे लिख सकते हैं यहाँ पर देखें अब इसको अगर हम लोग लिखें तो इस अगर मैं पूछू कि एक सेकेंड में एक सेकेंड में body कितना चला तो h1 मान लेते हैं वो कितना हो जाएगा 1 by 2 into 10 into 1 square यह आपके पास कितना आ जाएगा 5 कुछ चीजे हम लोग सिखें यहाँ देखें एक सेकेंड में body कितना चला बस इस formula के अंदर आप time की value put करते चले बॉल एक सेकेंड बात कहा था दो सेकेंड बात कहा था तीन सेकेंड बात कहा था अगर दो सेकेंड में पूछा जाए आपसे तो h2 मान लेते हैं दो सेकेंड में उसका location कुछ h2 आ गया कुछ नीचे यह बॉल आ गया तो बस इस formula में t के जगा 2 put करिए 1 by 2 g के जगा 10 t के पास आ जाएगा 20 इसी तरह थार्ड सेकेंड की बात करें थार्ड सेकेंड नहीं सॉरी थार्ड सेकेंड थार्ड सेकेंड वाला केस पर अभी हम लोग आते हैं 3 सेकेंड उसे h3 बोलते हैं तो let's say this is 1 by 2 into 10 और 3 का स्कार कितना हो जाएगा 9 तो 2 से यह 5 ताइम कट जाएगा य कि मुझे h1 is to h2 is to h3 का ratio बताओ तो यह 5 20 45 इसमें से 5 common निकालो क्या बचाएगा 1 is to 4 is to 1 is to 4 is to यह कितना जाएगा 5 common निकल जाएगा तो 9 तो ध्यान से देखें तो यह 1 का स्कार 2 का स्कार 3 का स्कार की तरह दिख रहा है क्या यानि अगर h4 की मैं बात करू तो by default आप h4 क् लेगो 1 का स्कार 2 का स्कार 3 का स्कार 4 का स्कार यानि 4 का स्कार है ना तो 16 फिर 25 इस तरह से आपका ratio होगा तो यह क्या है यह जो हमने find out करा है यह basically अपने पास क्या है total एक सेकेंड बाद उसकी final location क्या है from initial position दो सेकेंड बाद उसकी final location क्या है 20 meter from initial position तीन सेकेंड बाद क्या ह है 45 मिटर कमी बार सवाल ऐसा पूछता है कि second second में कितना चला अब ध्यान दीजे अगर पूरी जर्णी इसने five second कवर की तो पहला second में तो इतना चला दूसरे second में यहाँ पर है ना जीरो से लिके one second में यहाँ था one two यहाँ था तो two second में इतना चला तो यह कैसे निकालोगे तो आप कैसे देखे second second का कैसे निकालते हैं formula देखे eneth second में body क्तना चला तो आप सिधा n-1 करेंगे यह ध्यान रखे ineth second यानि मालनीजी आपसे पूछा जाए, फस्ट सेकेंड में बोड़ी कितना चला, छीक है, फस्ट सेकेंड में बोड़ी कितना चला, तो 1-1, यानि ये तो simple 5 ही रह जाएगा, सेकेंड सेकेंड में, सिर्फ दूसरे सेकेंड में बोड़ी कितना चला, तो क्या करेंगे, 2-1, यानि दूसरे सेकेंड में जो चला, देखे, सेकेंड सेकेंड, तो सेकेंड में पूछा है, तो दूसरे सेकेंड में बोड़ी कितना चला, 20, पहले सेकेंड में कितना चला, 5, दोनों को आपस में माइनस कर दो, तो कितना आ जाएगा, 50, इसी तरह अगर 3rd 2nd में बोड़ी कितना चला तो 3rd 2nd का मतलब क्या करोगे 3-1 3-1 3-1 कितना तो देखें 3rd 2nd में body कितना चलेगा यह देखें आप क्या करोगे इन दोनों के आपस मैनस कर दो 45-20 कितना हो जाएगा 25 तो यहां आप देखो अगर ध्यान से यहां आपके पास दिखेगा 5 common निकालने तो अगर ratio निकालना हो तो यहां आप तीनों को मिला के आप ratio क्या लिख सकते 1 is to 2 is to sorry 1 is to 3 is to 5 सबसे 5 common निकाली जे ते 3 और 5 यहां odd में तो nth second में, second second में, third second में, fourth second में कितना चला तो यह हमेशा odd multiple होगा odd multiple तो दोनों में आपको difference पता होना चली यह जो है इसमें हम लोग initial position से सारा distance मेजर कर रहा है इसमें एक particular interval of time की बात कर रहा है जिसमें किसी particular second में body कितना चला suppose चोथे में ratio पूछता तो ratio हम लोग करते कितना 7 फिर 9, 11 इसके according यह ratio बरता चला जाएगा odd number कितना तो यह case third रहा इसमें ध्यान रखेगा अगले वीडियो में जब हम लोग इसमें numerical लेंगे तो आपको और भी crystal clear हो जाएगा concept अभी यह formula और concept कैसे बना है यह आपको सीखना है next video में हम लोग question करें case 4 if a body is projected of what with some initial velocity अब इसको भी देखिए अगर यह suppose एक building है और यहां से किसी ने ball को उपर फेका है किसी ने ball को उपर फेका अब यह देखे ball कैसे जाएगा ball पहले तो जाएगा उपर फिर उसकी velocity 0 होगा ता आएगा नीचे माल लेते हैं यह building का height h है तो यह ball यहां से यहां तक जो गया उस height को मैं h बोल रहा हूँ ठीक है न जहां से लड़का खरा है यहां से ही side को मैं h बोल रहा हूँ तो अगर मैं इसमें बोलूँ कि ball का total displacement कितना है तो total displacement of the ball आप क्या बताऊगे ball का initial displacement क्या होता है ball सुरू कहां से क्या था यहां से खतम कहां किया ground पर तो यह distance already capital h है बट इसी question में आप से पूछा जाए total distance total distance पूछा जाए तो देखिए h तो यह रहा उसके बाद some distance यह small h उपर गया फिर नीचे आया यानि total distance में h तो अल्रेटी यह उपर था यहां से h उपर गया फिर h नीचे आया उसके बाद capital h नीचे आया यानि h उपर गया फिर h building के height तक नीचे आया उसके आथ finally वो ground पर आन यहां से फिका गया तो इसको origin माल लेंगे यहां पे sign up negative लेंगे उपर का sign up positive लेंगे तो बस यहां है आपको एक equation ध्यान रखना है is equal to ut plus half at square को इस condition के according कैसे लिखेंगे इस के जगा हम लोग करेंगे minus है चुकि वो छट से जब ख़ड़ा होके फिका है तो नीचे वाले को हम negative माने है तो यह क्या होगा minus capital h यहां small h capital h में फर्क ध्यान रखना है आपको small h building पर ख़ड़ा था उससे वो maximum height तक गया वो ut कुछ initial velocity u के साथ उफेगा यह ut minus half gta square तो इसको आप further इसमें आप solve कर लेंगे तो यही equation ध्यान रखेंगे इस equation के according हम लोग numerical solve करतें तो यह सारे concept है simple आपको motion under gravity के so next video में हम लोग इसका question करेंगे और कुछ दिर बाद अगर वीडियो आया तो इसी में मैं link भी attach कर दूँगा so मिलते हैं next video में thank you and thanks for watching जहां भी आपको need लगे आप screenshot ले ले में